आप आईफोन में स्क्रीन शोट केसे सकते हो तो उसके लिए मैं अचीन वे बताने चाहर हूar जो कि बहुत ही इसी है तो चलिए देखते हैं लिए मैं के वह रहा। उसमें आपको volume up का बटन प्रेस करना है और जो आपका lock का बटन आता है वो दोनों एक साथ प्रेस करने है जिसे कि मैं अभी कर रहा हूँ देखना तो देखा आपने volume up और जो lock का बटन है वो दोनों आपको एक साथ प्रेस करना है जैसे कि मैं आप फिर से करके बताता हूँ देखा तो यह ऐसा काम करता है जो आईफून का screenshot होता है वो ऐसे काम करता है तो अभी हम देखते हैं कि दूसरे वैसे कैसे काम करता है अगर आपका समझो यह lock का button खराब हो गया या volume आपका खराब हो घै तो हम दुसरी वैसे कैसे screenshot ले सकते तो इसके लिए आपको naming सेटिंग में जाना है जाने के बाद आपको जाना है कि में जाने के बाद आपको touch पे क्लिक करना है टश के प्लिक करने के बाद आपको जो अससेव टश मिलता है उसको आउन करना है अभी जैसे यह आपको ग्रेड डॉट दिखेगा तो इसमें आप एक स्क्रीन शॉट आराम से ले सकते हैं जैसे कि आपको इसमें जाना है आपको यह डिवाइस का एक साइन दिखेगा यहाप तो उसके आपको क्लिक करना है उसके बाद यह जो तीन डॉट दिख रहे आपको तो उसके अंदर जाना है तो यहाँ पर आपको एक स्क्रीन शॉट का ऑप्शन मिलेगा जैसे कि हम भी प्रेस करके बताता हूँ तो देखा आपनी ऐसा वर्क करता है तो अभी हम तीसरा भी प्रेस करना है एक नॅब कर आपको लेने अज़यगा तो इसके आपको नीच जाना है और यहाँ पर आपको दिखा होगा स्क्रीन स्कॉट का अप्शन में तो प्रेस अंच कर पाद ना है नॉर्मल सेलेक करने के बाद अभी यह आपका यह डूच आता है आपकी स्क्रीने पर उसको simply hold कर करके रखना है आपका screenshot ready तो इसी तरह आप screenshot तीन वेज से ले सकते हो अगर यह आपको वीडियो इनफोर्मेटीव लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भुलना वीडियो को लाइक और शेर जरूर करना थैंक्स पर वचिंग